जया मता दी दोस्तों आपका दोस्त मोहित रागव फिर आपके साथ जुड़ रहा है दिवाली के दिन होस्टेलिया वर्सेज स्रिलंका का मैच लेकर एक्शली जब यह वीडियो बना रहा हूं तो दिवाली का ही दिन है और उम्मीद करता हूं कि आप सब की दिवाली बहुत दूसरी तरफ स्रिलंका पहला मैच खेला आयरलेंड से बहुत अच्छी तरफ जीता इट मेंस कि दोनों टीमें अगर उन पेपर देखोगे तो आपको उस्टेलिया मजूद लगेगी स्रिलंका कमचोर लेकिन अभी तक पहले-पहले मैच के बाद फ्यूचर कॉंट्रास्ट है कि ऑस्टेलिया हारा और स्रिलंका जीते हैं इस मैच में क्या होगा प्लेंग लैविन में क्या तबदीलियां हो सकती हैं फैंटेसी टीम क्या बनेंगी आपकी उस सारी चर्चा के साथ मैं आपके लिए इस वीडियो में जुड़ा हूं आपको सबसे पहले क्लिक करना है आ जुड़ना क्यों है क्योंकि मैच के अपडेटिट और अन्य तमाम तरह के अपडेट्स जो है वो आपको वहीं मिलेंगे आपको पता ही कि अपडेटिट टीम जो है हमारी वहीं टेलिग्राम पर मिलती है तो अभी क्लिक करिए और जूड़ जाएएगा टेलिग्राम चैनल ठीक है इनकेस अगर लिंक से नहीं चुड़ पा रहा है तो यह करिए कि सीधे जाएए टेलिग्राम एप पर वहां जाटिए सर्च कीजिए किर्किटोलोजी जब आप किर्किटोलोजी सर्च करेंगे आपको धेरो चैनल दिखेंगे उस धेर मैसे आपको यह वाला चैनल जि अब मैच की चरता है तो सबसे पहले ऑस्टिलिया की बात करते हैं आपको पता है कि पहले मैच में हारा इससे बहुत बुरी तरह है और कहां हारा पहले ही ओबर मैं मिचल स्टार्क जब ग्यानवाजी करने आए तो फिन एलन को यह बहुत लंबा चपका मारा और उसके बाद मुझे लगता है कि पहले दो सोट्स में जो अस्टेलिया को लगा आज उनका दिन नहीं है और वो कुछ कर नहीं पाएंगे उसके बॉडी लेंगवेज बडी नेगेटिव इनकी हो गई थी और पूरे मैच में लगा ही नहीं कि जीतने के लिए यह मैच बनाने के लिए खेल कि पहली बात तो यह है कि मुझे ऐसा लग रहा है कि एक मैच में आखारने के लिए चेंज करेगा कि सेम प्लेइंग 11 के साथ जाएगा क्योंकि यह इनका बेस्ट प्लेइंग 11 है लेकिन फिर भी मैं इंग बदलाव यह चाहता हूं कि आपकी टीम के एक्स फेक्टर बले ग् केमरन ग्रीन को अगर आप खिलाएंगे तो आपका कुछ भला हो सकता है इस तो इन इस पिसले में जा विकेट नहीं ले पा रहे हैं रन नहीं बना पा रहे हैं तो ग्रीन का फ़ाम अच्छा है पहले तो भी एता कि पीम में नहीं थे लेकिन जब जोज इंगलिस को इंजरी जबाली होई तो उनकी जगे केमरन ग्रीन आगे तो आप केमरन करीन को आप खिला सकते हैं यह मिचल मार्स की घ्ला लीचे अगर आपको इसमें अलुरा नौट्र मैक्स, चाहिए चाहिए तो जगे लिए क्यों आपको बदलाव कर सकते हैं चाहे तो गी दूसरी तरब स्रिल तो यह कि बाप्सी होगी बाप्सी होगी तो असे इन बंडारा सीधा बाहर जाएंगे और उनकी जगे आ जाएंगे लेकिन अगर बाप्सी नहीं हुई तो यही स्पोर्ट रहने वाला है मेरे पीछे से काफी आवाज आ रही होंगी मैं घर में बैठके वीडियो बना रहा हूं आपको पता है दिवाली का टाइम है उत्सा का माहोले लोगों में तो उसकी वज़े से तोड़ा यह सोर सराव और यह जारा मिलना जुजना चत्चाएं जो होती है घरो में हम सब के उसक अगर फिट हुए तो लिनुरा फर्नांडों की आपको देखने को मिल सकते हैं अन्य सा तो कोई पतलाव की कुछ जैस नहीं है और निशान का अगर फिट हुए तो असीन बंदारा के साथ जाएंगे जाएंगे अब आज आते हैं फैंटेसी कि आपकी क्या होने जारी है रेक कि आपको फैंटेसी टीम खेलनी कहा है तो दोस्तों आपको ट्राइ करनी है वह फैंटेसी टीम कहां पर विजन लेवने पर बहुत सांदार है बहुत अच्छा है इस वीडियो का सबसे उपर वाला कमेंट है वहां मैंने लिंक दे रखा है किलेक करके जोई कर सकते हो फैंटेसी टीम पर चानगे भाज़े है और आगे बढ़ते हो क्या करते है चलते हैं यह स्पर सबस्ते हां मैंटस cŪी कि जोटीम सबसाद के मेंडेस हमारे विगिर कीपड रहेंगे तीन बैटिंग ऑप्षन लेकर जारूं चाहिए त इसांग का डेविड वार्नार मिंचल वार्श कड कर दो यह जा दा परिसान कर लेए तो वार्नार मिंचल मार्स और अश्लांका थीन बैटिंग अप्षन के बार तीन और वार्ट से वानेंदू हस्रंगा और चमिका करुना रतने के रूप में और चमिका का पिछए मैच में हमने देखा कि बॉलिंग से किस तरीके से गीम कबर बढ़ा है वो साइड़ रहेगा जिमितारी ज्यादा रहेगी उन पर तो ऐसे में चमिका करुना रतने को लेना बनता है चार बॉलिंग उप्शन लाहिरो कुमारा महिष्टी क्षाना को ले रहा हूं तो फिर स्टार को लेके रहा हूं पैट कमिल से अड़म जापा को डॉप करूंगो मुझे लगना है कि स्टार को अभी भी प्रिफरेंस देनी चाहिए कि स्टार्टिंग में तो फिर से ट्रस्ट करना चाहिए कुमारा तीक शाना ची तो होई गे तो यह आपकी स्मॉल लीग टीम कैप्टन बाने दो हसरंगा के लावा हमें शायद स्मॉल लीग में नहीं सोचना चाहिए वाइस केप्टन स्ट्वेनिस अगर सेम गीम कवर उनका रहता है तो परफेक्ट चोईस है बले ही पिसले मैंसमान को विकेट ना मिले हो रन ना बनाये हो लेकिन जिस प्लेयर का गीम कवर जादा उसके चलने की वी चांस जादा तो ऐसे में स्ट्वेनिस हमारी परफेक्ट वाइस केप्टन सी चोईस रहे हो चलते हैं मिनी गिरंडिक टीम की तरफ क्या बदलाग हुए विकेट कीपर मैंडिस ही रहेंगे वाइस केप्टन सी की जिम्मेदारी दी है मैंने उनकी गयन बल्ले बाजी को देखते हुए उस बात को ध्यान में रखते हुए ठीक है तीन अप्शन में लेके जा रहा हुए वार्नर डिसिल्वा फिंच मतलब असलंका की जगे डिसिल्वा आ गए हैं और मिचल मार्स की जगे फिंच आ गए हैं ऑल्राउंटर वही दोनों रहेंगे जो वहाँ थे हसरंगा और चमिका करुनारतने को ड्रॉप करके विनूरा क्योंकि वार्नर का फॉर्म भी रिसेट्वी बहुत अच्छा रहा है भले पिछले मैस में कुछ ना कर पाए हैं अब चलते हैं तो यहां थोड़ा ओवर्वाल कहते हैं या कह सकते हैं थोड़ा फोल सिर्चेंजे आपको देखने को मिलेंगे जैसे आप देखें मैथिवेड मैंडिस की जगे एक बदलाव वान को राजपक्षा आगे जी सिल्वा की जगे दूसरा बदलाव टिम डेविड तीसरा बदलाव चौथा बदलाव मार्स का हो गया ठीक है तो यह कुछ बदलाव हुए ओल राउंडर में मैक्सवेल आगे सब्सक्रा रहे वहीं पांच बॉ आपको बना के लिए कैप्तन स्टार और वाइसकेप्टन पैट कमिंस की अगर उस्टिलिन बालिंग मैं यह वहां के चल रहा हूं कि इस में बाप्सी करेंगे और वाप्सी करेंगे तो यह तीम पर आपकी जल्वा ए जुंबिस करेगी ठीक है तो यह आपकी बनी इसे इसे पर यूहीं पर साब को क्या करना है चैनल को सब्सक्राइब करना है नोटिफिकेशन बैल दवानिये और जुड़े रहना है मुझसे ठीक है हम मिलते रहेंगे इस वीडियो में इतना ही टाटा बाई बाई जैमाता दी